भारत और बांग्लादेश के बीच कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में ऐतिहासिक डे-नाइट टेस्ट मैच खेला जाएगा। ये मैच आज दोपहर एक बजे से शुरू होगा। भारत इंदौर में खेले गए पहले टेस्ट मैच में बांग्लादेश को पारी और 130 रनों से हराकर सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना रखी है। कोलकाता में इस डे-नाइट टेस्ट मैच को जीतकर भारत दो मैचों की टेस्ट सीरीज में क्लीन स्वीप करने के इरादे से मैदान में उतरेगी। वहीं क्लीन स्वीप पर भारत की नजरें हैं। भारतीय टीम की नजरें बांग्लादेश के खिलाफ अब इस सीरीज में भी क्लीन स्वीप करने पर होगी। तो दोनों टीमों के लिए ये मैच ऐतिहासिक होने वाला है, चूंकि दोनों टीमें पहली बार अपना डे-नाइट टेस्ट मैच खेलने के लिए आज मैदान में उतरेंगी। वहीं बीसीसीआई के अध्यक्ष बनने के बाद से सौरव गांगुली के इस काम को उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि के रूप में देखा जा रहा है। गांगुली ने ही बांग्लादेश को डे-नाइट टेस्ट मैच खेलने के लिए राजी करवाया है। भारत और बांग्लादेश के बीच 22 से 26 नवंबर तक ईडन गार्डन्स में खेले जाने वाला दूसरा टेस्ट डे नाइट होगा। दोनों देशों का ये पहला डे-नाइट टेस्ट होगा। वहीं ईडन गार्डन्स डे नाइट टेस्ट का आयोजन करने वाले देश का पहला स्टेडियम होगा। तो ये टेस्ट मैच लाल गेंद से खेलने के लिए बजाय पिंक बॉल से खेला जाएगा। मैच देखने के लिए पीएम मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, सीएम ममता बनर्जी और साथ ही बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना पहुंचेंगी।